हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं विजय पूनिया और आप देख रहे हैं Vijay Education. विजय परिवार में आपका स्वागत है। सबसे पहले तो आप तमाम बच्चों को मैं MP PNST, MP GNMST और एमपी एएनएमटीएसटी की एडवांस में बहुत बहुत शुभकामना देना चाहता हूं और बधाई इस बात की देना चाहता हूं कि आपका शानदार पेपर होगा, बेहतरीन रिजल्ट होगा। प्यारे बच्चों, देखिएगा, मध्य प्रदेश में PNST, BSc नर्सिंग, जीएनएम और एएनएम, इन तीनों के लिए फॉर्म फिलिंग कंप्लीट हो चुकी है और आप तमाम जिन भी बच्चों ने फॉर्म भरा होगा, आप सब बड़ी शिद्दत और ईमानदारी के साथ मेहनत कर रहे होंगे। लेकिन मैं कुछ टिप्स आपको देना चाहता हूं जो आपकी तैयारी को और बेहतरीन बनाएंगे और प्रिपरेशन को बूस्ट करेंगे और आपके अंदर एग्जाम को लेकर के जो डर है उसको थोड़ा कम करेंगे। प्यारे बच्चों, पहले तो हम देखते हैं कि हमारा एग्जाम है कब। आप सबको मालूम है कि अगर मैं एएनएम की बात करूं तो एएनएम की जो मेरी बहनें हैं उनका एग्ज़ाम है ना, उनका एग्ज़ाम है 28 अगस्त को। बस आप यही डेट नोट कर लो, है ना, कौन सा अगस्त, 28 अगस्त, ठीक है। तो आपके पास में कितना टाइम है? अगर मैं कहूँ 28 अगस्त को एग्ज़ाम है तो आपके पास कितना टाइम है? तो आप कहोगे सर हमारे पास में ज़्यादा से ज़्यादा 10 दिन है, आप 11 दिन मान लीजिए, है ना। तो इसलिए एएनएम की जितनी भी बहनें हैं उनको 10 डे स्टडी प्लान बना करके स्टडी करनी है, ठीक है। जबकि जो BSC नर्सिंग की और जीएनएम नर्सिंग के लिए जिन बच्चों ने फॉर्म लगाया है उनका एग्जाम कब है? 4 और 5 सितंबर को। तो आप 4 सितंबर एग्जाम की डेट मानिए, तो आपके पास भी कितना का टाइम है? 15 दिन। तो आप बस 15 दिन का स्टडी प्लान लेके चलिए कि भाई मेरे पास में 15 दिन है, ठीक है ना, और इन 15 दिनों के अंदर ही मुझे बेस्ट परफॉर्म करना है। तो एग्जाम को लेकर के अगर हम बात करें तो एक तरफ एएनएम वालों के पास 10 से 11 दिन है, दूसरी तरफ BSC नर्सिंग और जीएनएम नर्सिंग वालों के पास 14 से 15 दिन है, 16 दिन मान लो, ठीक है। अब देखो बेटा, तो इस समय हम कैसे प्रिपेयर करें? syllabus सभी को पता है, BSC नर्सिंग का भी वही syllabus है बेटा, और जीएनएम नर्सिंग का भी वही syllabus है और एएनएम नर्सिंग का भी वही syllabus है। तीनों के एंट्रेंस एग्जाम का PAPER PATTERN और syllabus सेम है कि भाई बायो, केमिस्ट्री, फिजिक्स, इंग्लिश और जीके, ये पांच सब्जेक्ट है। टोटल 20-20 क्वेश्चन पर सब्जेक्ट के। पेपर दोनों माध्यम में है, एग्जाम ऑनलाइन होगा, दो घंटे का टाइम मिलेगा। केवल ट्वेल्थ का syllabus है इस बार, सौ नंबर का पेपर लगेगा, नेगेटिव मार्किंग है नहीं, पेपर हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में है, ठीक है ना। तो अब हम सर किन किन बातों का ध्यान रखें। देखो बेटा, आप सबको पता है कि फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो ये तीन ऐसे सब्जेक्ट हैं जिनमें इस बार आप केवल क्या पढ़ रहे हो बेटा, केवल आप ट्वेल्थ की पीसीबी तो पढ़ रहे हो, और ट्वेल्थ में भी आपको पता है जो चैप्टर डिलीट हो चुके हैं वो तो हमें पढ़ने नहीं है। तो इस बार syllabus बहुत ज़्यादा शॉर्ट है, वेरी शॉर्ट syllabus, बहुत ही छोटा सा syllabus है बेटा। तो फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो का कोई बहुत बड़ा syllabus नहीं है भाई। फिजिक्स में कितने चैप्टर हैं? फोर्टीन, केमिस्ट्री में टेन और बायोलॉजी में थर्टीन। ये नंबर ऑफ चैप्टर है बेटा, है कि नहीं? केमिस्ट्री में कितने चैप्टर हैं? टेन, बायोलॉजी में थर्टीन, फिजिक्स में फोर्टीन। यही है कि कुछ और है? है तो यही। तो अगर इतने चैप्टर है बेटा, तो अब आपको समझना यह है कि हम किस तरह से इन चैप्टर को पहले फिनिश करें। देखो मुझे पता है आप बहुत सारे चैप्टर पढ़ चुके हैं बेटा, है ना। किसी बच्चे ने दस चैप्टर फिजिक्स के पढ़े होंगे, किसी ने केमिस्ट्री के सात पढ़े होंगे, किसी ने बायो के नौ पढ़े होंगे, इस तरह से पढ़े होंगे। तो अब आप क्या करें, किन किन बातों का ध्यान रखें कि बाकी जो बचा हुआ है syllabus वो भी कंप्लीट कर लें और पहले जो पढ़ लिया है उसका रिवीजन भी कर लें, है ना। साथ ही साथ इंग्लिश और जीके ये भी आप अच्छी तरह से पढ़ रहे हैं, ठीक है। अब देखिए बेटा, मैं आपको कहना चाहता हूं कि आप इस दस से पंद्रह दिन का एक प्रॉपर अपना टाइम टेबल बनाओ, अपना स्टडी प्लान बनाओ। उस टाइम टेबल को फॉलो करोगे तो आप पूरा syllabus सिस्टमेटिक ढंग से कर पाओगे, है ना। तो सबसे पहले तो बेटा एक रफली अपने माइंड के अंदर, या आप लिख भी सकते हो, एक अपना टाइम टेबल होना चाहिए बेटा, जिसमें आपको ये आइडिया होना चाहिए कि मुझे कल ये पढ़ना है, परसों ये पढ़ना है, मुझे इन तीन दिनों में ये ये चैप्टर पढ़ने हैं। मतलब कि आप टारगेट बनाइए। जब तक बेटा खुद को जब आप टारगेट नहीं देंगे, है ना, तो आप एक, जैसे मान लो सुबह आप आठ बजे पढ़ने के लिए बैठे या छह बजे बैठ गए स्टडी के लिए, आपने फिजिक्स का एक चैप्टर ओपन किया, अब आप उसे प्रैक्टिस कर रहे हैं, उसको पढ़ रहे हैं। अब चार घंटे से आप वही चैप्टर लिए बैठे हैं और वो आप फिनिश ही नहीं किए, तभी माइंड में कुछ और आया और एक नया चैप्टर ओपन कर लिया।
तो इसका मतलब क्या है कि आप जंप कर रहे हैं, चैप्टर को जंप कर रहे हैं, एक चैप्टर प्रॉपर कंप्लीट नहीं कर रहे और टाइम बहुत लंबा खींच रहे हैं। ऐसा ना करें बेटा, आप अपना एक फिक्स टारगेट बना लें, आप अपना फिक्स टारगेट बनाएं बेटा, और टारगेट भी कुछ इस तरह का कि उसमें डेली डेली आप बेटा फिजिक्स का एक चैप्टर, केमिस्ट्री का एक चैप्टर और बायोलॉजी का एक चैप्टर, साथ ही साथ इंग्लिश और जीके, इनके भी एक एक चैप्टर आपको करने होंगे। ये टारगेट लेके चलो आप, कैसे कंप्लीट नहीं होगा syllabus बेटा। लोगों ने पंद्रह पंद्रह दिन के अंदर पूरा syllabus फिनिश किया है, और जो बच्चे जिनके सौ में से पंद्रह पंद्रह नंबर आते थे वो बच्चे बेटा 85 तक नंबर लेके आए हैं। मेहनत करनी पड़ेगी, जुनून लेके आना पड़ेगा, सिस्टमेटिक स्टडी करनी पड़ेगी, सोचना पड़ेगा कि मेरे पास ये लास्ट चांस है। ये सोचो मुझे जितनी मेहनत करनी है इसी एग्जाम में करनी है, इसके बाद मेरे पास और कोई चांस नहीं है। ये सोच करके आप एग्जाम दीजिए, ये सोच करके मेहनत करिए बेटा। ये आपके सामने जो बुक्स रखी हुई है, आपके सामने जो किताब है, इसके हर एक पन्ने को याद करने का प्रयास करिए, ठीक है ना। अपने अंदर बेटा एक जुनून रखिए, आप डरिए डरिए मत इस एग्जाम से, ठीक है ना। ऐसे एग्जाम आपने जिंदगी में बहुत दिए हैं, ठीक है ना। तो सबसे पहली बात है डेली का टारगेट फिक्स करिए और उतना टारगेट पूरा करिए। अगर आज का टारगेट है, मैंने सुबह उठते ही पहले डिसाइड किया कि मुझे बायोलॉजी के अंदर मोलिक्यूलर बायोलॉजी वाला चैप्टर तीन घंटे में पूरा रिवीजन करना है, पढ़ना है, तो तीन घंटे में उसे फिनिश करिए आप। आपने टारगेट बनाया कि आज मुझे सुबह फिजिक्स का एक चैप्टर रेडी करना है, छह बजे पढ़ने के लिए बैठे, आपने टारगेट बनाया कि यार नौ साढ़े नौ तक मैं फिनिश करूंगा, तो नौ साढ़े नौ तक जहां बैठे हैं वहां से खड़े मत होइए, उस चैप्टर को फिनिश करिए। पंद्रह मिनट ज्यादा लगेगा, आधा घंटा ज्यादा लगेगा, चलेगा, ठीक है ना। टाइम टेबल इस तरह का बनाइए जिसमें कुछ इस तरह से कि भाई मैं मॉर्निंग के अंदर, मॉर्निंग में मैं फिजिक्स पढ़ूंगा, मैं आफ्टरनून में इंग्लिश और जीके पढ़ूंगा, मैं इवनिंग में बायो पढ़ूंगा, मैं नाइट में ग्यारह बारह बजे तक केमिस्ट्री पढ़ूंगा। कुछ इस तरह का टाइम टेबल बना सकते हैं और उसमें एक नॉर्मली अपना टाइम सेट रखिए कि मुझे छः से लगभग दस ग्यारह तक पढ़ना है सुबह के टाइम। बच्चों अब मेहनत करो, अब देर रात तक पढ़ सकते हो, अर्ली मॉर्निंग जल्दी उठ के पढ़ सकते हो।
है ना। अब कई रातों से आपका सामना होना चाहिए, केवल बातों से कुछ नहीं होगा, कई रातों को जागना पड़ेगा, अच्छी मेहनत करनी पड़ेगी बेटा। अब रातें इन आंखों से निकालनी पड़ेगी। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि पूरे रात भर पढ़ो, लेकिन मेरे कहने का ये मतलब है कि आप पाँच घंटे या छः घंटे नींद लेने के बाद का बचा हुआ टाइम अपनी स्टडी में कंप्लीट करें। तो डेली का टारगेट और रेगुलर स्टडी, अब एक भी दिन बेटा स्टडी मिस नहीं करनी है, ध्यान रखना, एक भी मिनट आपको मिस नहीं करना है। कहीं किसी फंक्शन में मत जाइए, शादी में मत जाइए, सिटी में घूमने के लिए मत जाइए। ये टाइम बच्चों बाद में आपको मिल जाएगा, बाद में दस फंक्शन ज़्यादा अटेंड कर लेना, दस शादियां ज़्यादा अटेंड कर लेना, ठीक है ना, दस लोगों के बर्थडे में चले जाना, ठीक है ना, घूमने के लिए मार्केट में दस बार चले जाना, हैंडलूम में, मॉल में, जहाँ पे भी आप जाना चाहते हो, अपने गांव में, शहर में, गली में, कॉलोनी में, आपके घर पे कोई गेस्ट आए हुए हैं, ठीक है ना, तो आप उनके पास बैठ के बातें कम और अपनी किताबों से बातें ज़्यादा करिए, वो नाराज़ नहीं होंगे क्योंकि उनको पता है आप एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है ना बेटा। तो इसलिए मेरा निवेदन रहेगा बेटा कि आप जो हैं रेगुलर क्लासेस देखिए। अगर आप ऑनलाइन क्लास देख रहे हैं बेटा तो ऑनलाइन क्लासों का टाइम फिक्स कीजिएगा अपना, है ना, क्योंकि ऑनलाइन क्लासें भी दो तरह की होती है बेटा, एक लाइव क्लास और एक रिकॉर्डेड क्लास। अगर बेटा आप रिकॉर्डेड क्लासें देखते हैं तो इसका टाइम आप फिक्स रखिए, ठीक है। जैसे मान लो अगर आपका टाइम है सुबह आठ बजे से नौ बजे तक फिजिक्स की एक रिकॉर्डेड क्लास देखने का, तो वो देखिए, फिर मिस मत करिए उसको। अगर आप नौ बजे से लेकर के दस बजे तक केमिस्ट्री एक घंटे लाइव पढ़ते हैं तो फिर वो पढ़िए, ठीक है। अगर लाइव का टाइम भी आपका फिक्स है तो उस टाइम लाइव देखिए, मिस मत करिए, ठीक है ना। और डेली ये आदत डालिए बेटा, एक क्लास अगर लाइव देखते हो तो एक साथ में रिकॉर्डेड भी देख लो। अगर आप देखो, और बेटा ऑनलाइन क्लास उस चैप्टर की देखो जिस चैप्टर पे आपकी कमांड अच्छी नहीं है। अगर किसी चैप्टर पे अच्छी कमांड है, चैप्टर आपको बढ़िया तरह से आ रहा है, तो फिर उसकी क्लास देखने की जरूरत नहीं है। आप उस क्लास के नोट्स को पढ़ सकते हैं, उस क्लास की पीडीएफ को रीड कर सकते हैं। उस पीडीएफ को पढ़ने से, नोट्स को पढ़ने से भी आपका चैप्टर रेडी हो जाएगा, समझ रहे हो। तो इसलिए एक क्लास में दो घंटे के बजाय वो अगर चैप्टर आधे घंटे पढ़ने से हो रहा है तो आप उतने समय में कवर करिए। जो चैप्टर आपको अच्छी तरह से आ रहे हैं अब उन पे कम टाइम लगाइए, और जिस चैप्टर में आपको थोड़ा सा दिक्कत है, डाउट है, उन चैप्टर को आप ज़्यादा ध्यान दीजिएगा, ठीक है ना। और अपने जो शॉर्ट नोट्स है उनको आप रीड करें बेटा। और अभी भी जब आप पढ़ते हैं ना तो क्विक रिवीजन के लिए शॉर्ट नोट्स बनाइए, फ्लो चार्ट बनाइए, पूरा चैप्टर एक या दो पेज में लाके रखिए, छोटे छोटे पॉइंट लिखिए बेटा, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट एक्सट्रैक्ट कीजिए, निकालिए। जब कोई आप पूरा चैप्टर पढ़ रहे हैं, ठीक है ना, तो साथ में ऐसे छोटे छोटे इंपॉर्टेंट पॉइंट बनाइए एग्जाम में आने लायक, ठीक है ना, बिल्कुल जी। इसके अलावा बेटा ध्यान दीजिए, कई बच्चों की आदत होती है केवल क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं और कई बच्चों की आदत होती है केवल थ्योरी की क्लास देखते हैं। बेटा मेरा निवेदन है, आप किसी भी चैप्टर की अगर थ्योरी दो घंटे पढ़ रहे हैं तो आप एक घंटे उसके क्वेश्चन भी प्रैक्टिस करिए, ठीक है ना। आज अगर आपने दो घंटे फिजिक्स पढ़ी है बेटा, तो उस फिजिक्स के कम से कम ट्वेंटी से थर्टी क्वेश्चन प्रैक्टिस करिए। आपने अगर बायो का मान लो जेनेटिक्स चैप्टर आज पढ़ा है, अपने नोट से पढ़ा है या उसकी क्लास देखी है, तो आप जेनेटिक्स के है ना तीस से चालीस एमसीक्यू भी प्रैक्टिस कीजिए, ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए। अब आप सोचोगे सर मैं क्वेश्चन कहाँ से करूं, तो देखो बेटा, अगर आपने ऑनलाइन बैच लिया हुआ होगा, अगर उस बैच में रिकॉर्डेड क्लास है, है ना, तो रिकॉर्डेड क्लास से थ्योरी हो जाएगी, और अगर लाइव क्लास है तो लाइव क्लास से थ्योरी हो जाएगी। अब बेटा देखो, थ्योरी तो आपकी हो गई, लेकिन क्वेश्चन कैसे प्रैक्टिस करोगे? क्वेश्चन या तो आपके पास कोई ना कोई बुक्स होगी, अगर बेटा आपके पास बुक्स है तो आप बुक्स से क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हैं, है कि नहीं है। इसके अलावा अगर आपके पास बुक्स नहीं है मान लो, है ना, और आपके पास कोई ऑनलाइन बैच है, अगर बेटा आपने कोई ऑनलाइन बैच ले रखा है तो उस ऑनलाइन बैच के अंदर टेस्ट सीरीज तो होगी कि नहीं होगी, उस टेस्ट सीरीज से क्वेश्चन प्रैक्टिस हो जाएंगे। अगर टेस्ट सीरीज नहीं है तो उसमें बेटा डीपीपी तो होगी ना, प्रत्येक चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की पीडीएफ तो होगी कि नहीं होगी, या मॉडल पेपर होंगे अंदर, या बेटा प्रीवियस ईयर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन होंगे। एक बात मैं बता दूं बेटा, प्रीवियस ईयर के ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस करने हैं, लेकिन ध्यान रखना बेटा, मध्य प्रदेश के अंदर जो पहले के जो पेपर हैं उनमें इलेवेंथ के क्वेश्चन भी शामिल है, पता है आपको? पहले इलेवेंथ भी आती थी, अब इलेवेंथ नहीं आती, तो इलेवेंथ की फिजिक्स केमिस्ट्री बायो को आपको नहीं पढ़ना है, ध्यान रखना, ठीक है बच्चों, बिल्कुल जी। थोड़ा जिम्मेदार बनने की जरूरत है बेटा, है ना। ऐप के अंदर Vijay Education का ऐप अगर ज्वाइन कर रखा है तो बेटा इस ऐप में आपको टेस्ट मिलेंगे, चैप्टर वाइज टेस्ट है बहुत सारे। तो आप कोई भी चैप्टर पढ़ते हो ना बेटा, तो फिर उस चैप्टर का आप टेस्ट दे दीजिए एक बार। टेस्ट नहीं देते हैं तो उस टेस्ट की पीडीएफ को ही पढ़ लीजिए, है ना। डीपीपी के नाम से फोल्डर बने हुए हैं Vijay Education app में, डीपीपी को ओपन करके उस चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनको आप रीड करिए। इससे क्या होगा कि नई नई चीजें जब आप पढ़ेंगे तो वापस से जो थ्योरी पढ़ी है वो रिवाइज हो जाएगी। क्वेश्चन प्रैक्टिस करने का यही फायदा होता है बेटा, जब कोई भी क्वेश्चन आप प्रैक्टिस करते हैं तो जो अभी आपने थ्योरी पढ़ी, मान लो अभी एक चैप्टर पढ़ा आपने केमिस्ट्री का सॉल्यूशन, सॉल्यूशन चैप्टर पढ़ के अब उसके आपने थर्टी फोर्टी क्वेश्चन प्रैक्टिस किए एक घंटे बैठ के, तो इससे क्या होगा, वो चैप्टर पूरा आपका रिवाइज हो जाएगा, दोबारा आपके माइंड में आ जाएगा फिर से, है कि नहीं। ये आदत डालिए बच्चों।
ये इतना डिफिकल्ट पेपर नहीं होगा, पेपर इजी होगा, आप क्रैक करेंगे इस एग्जाम को, ठीक है ना, बिल्कुल। इसके अलावा बच्चों आपकी जो बोर्ड, आपने ट्वेल्थ का अगर एग्जाम दिया है तो ट्वेल्थ की बुक्स हैं तो होगी ना, ट्वेल्थ की बुक्स नहीं है तो एनसीईआरटी की किताबें होगी। तो एनसीईआरटी के खुद के बेटा बहुत सारे एग्जाम्पलर क्वेश्चन होते हैं। एनसीईआरटी के प्रत्येक चैप्टर के लास्ट में एग्जाम्पलर क्वेश्चन होते हैं, तो वो एग्जाम्पलर भी आप प्रैक्टिस कीजिए, है ना। वो एग्जाम्पलर की पीडीएफ Vijay Education के ऐप के अंदर ऑलरेडी डली हुई है। इसके अलावा बेटा मैंने Vijay Education के यूट्यूब चैनल के ऊपर, Vijay Education के यूट्यूब चैनल पे बच्चों हमने विजय पथ और विजय रथ इस नाम से हमने दो सीरीज चलाई थी, विजय पथ और विजय रथ यूट्यूब के ऊपर, जिसपे बच्चों हमने फिजिक्स केमिस्ट्री और बायो, फिजिक्स केमिस्ट्री और बायो विजय पथ सीरीज में हमने बहुत सारे एमसीक्यू करवाए थे, ठीक है ना। विजय रथ सीरीज में हमने बहुत सारे एमसीक्यू करवाए थे और विजय पथ सीरीज के अंदर हमने थ्योरी करवाई थी। तो जो बच्चा Vijay Education के यूट्यूब से पढ़ना चाहता है, यूट्यूब में बच्चों हमने 21 जुलाई से, आप 21 जुलाई से हमारी क्लास देख लीजिए, 21 जुलाई से लेकर के 10 अगस्त तक, 21 जुलाई से लेकर 10 अगस्त तक ट्वेल्थ की, ट्वेल्थ की बेटा फिजिक्स केमिस्ट्री और बायो के हर एक चैप्टर के क्वेश्चन, हर एक चैप्टर की थ्योरी फिजिक्स केमिस्ट्री और बायो की कंप्लीट यूट्यूब पे भी करवाई हुई है। अगर किसी बच्चे ने ऑनलाइन बैच नहीं लिया है तो आप यूट्यूब की मैराथन क्लासों को दो की स्पीड में देख लीजिए, उनकी पीडीएफ को पढ़ लीजिए। बेटा देखो एफर्ट तो लगाना पड़ेगा। बहुत सारे बच्चे कहते हैं सर हमें तो जीके भी पढ़ना है, ठीक है ना, हमें तो टेस्ट भी देने हैं, तो इसके लिए आप उड़ान बैच भी ज्वाइन कर सकते हो। अगर किसी बच्चे को लगता है कि सर एक बार लास्ट में हम थोड़े टेस्ट देना चाहते हैं, मॉडल पेपर पढ़ना चाहते हैं, वन शॉट कुछ क्लासेज भी देखेंगे, तो अगर आपकी इच्छा है तो आप उड़ान बैच ज्वाइन भी कर सकते हो। अगर आपको जीके पढ़ना है, अगर आपको इंग्लिश पढ़ना है, ठीक है ना, बिल्कुल जी, साथ ही साथ पीसीबी आपको पढ़ना है। वैसे पीसीबी की क्लास बेटा उड़ान बैच में ऑलरेडी रिकॉर्डेड के तौर पर डली हुई है, ठीक है ना, one shot chapter wise class शानदार वे में डली हुई है, और जीके और इंग्लिश ऑलरेडी रिकॉर्डेड में भी डली हुई है, अब लाइव और आ रही है, अब वापस लाइव भी आ रही है क्लास, ठीक है ना, बिल्कुल जी। तो कोई बच्चा अगर किसी को लगता है कि नहीं सर मेरे को बैच लेना है, तो भले ही आप उड़ान बैच लेकर के भी तैयारी कर सकते हैं, ठीक है बेटा, बिल्कुल जी। तो अब देखो बच्चों, मैं फिर कहना चाहता हूं आपको, थोड़ा विश्वास रखना पड़ेगा। मैं फिर कह रहा हूं कि कोई भी चैप्टर पढ़ते हो तो उसके क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिएगा, टेस्ट दीजिए। टेस्ट देने से पता चलेगा कि आप कितने क्वेश्चन सही कर रहे हो, कितने गलत कर रहे हो। कोई भी चैप्टर का टेस्ट देते हो तो वो तभी दीजिए जब उसकी थ्योरी आपने पढ़ ली है, ठीक है ना। थ्योरी पढ़ने के बाद टेस्ट दो तो टेस्ट को थोड़ा एनालाइज करो, कितने सही कर रहे हो, कितने गलत कर रहे हो, कहाँ से गलती हो रही है, उस चीज़ों को समझने का प्रयास करो बेटा, ठीक है कि नहीं, बिल्कुल जी। मेरे प्यारे बच्चों, मैं आपको बता दूं मैं एमपी के बच्चों के लिए नर्सिंग के फ्री मॉडल पेपर आपको देने वाला हूँ। फ्री मॉडल पेपर, जैसा आपका पेपर आएगा ना उसी तरह के फ्री मॉडल पेपर बना बना के मैं Vijay Education के Vijay Education के ऐप के अंदर डालने वाला हूँ, एकदम फ्री में। और ये मॉडल पेपर आपको कब से मिलने स्टार्ट होंगे बेटा? ये मॉडल पेपर हम आपको प्रोवाइड करवाने वाले हैं, आप ये मान के चलिएगा 20 अगस्त के आसपास, ठीक है ना। 20 अगस्त से आपके लिए special model paper, special model paper, ठीक है, ये मैं आपके लिए प्रोवाइड करूंगा। और लगभग पांच मॉडल पेपर आपको मिलेंगे। एक मॉडल पेपर में 100 क्वेश्चन होंगे बेटा, जिसमें फिजिक्स के, केमिस्ट्री के, बायो के, इंग्लिश के और जीके के, है ना। हर एक सेगमेंट से कितने कितने क्वेश्चन होंगे बेटा? 20 20। जैसा आपका पेपर का पैटर्न और लेवल है उसी लेवल के और उसी पैटर्न के क्वेश्चन Vijay Education in MP के लिए स्पेशल जो फ्री मॉडल पेपर देने जा रहा है इसमें आपको मिलेंगे। लेकिन बेटा ये मॉडल पेपर तब पढ़ने हैं जब एक बार आप पूरा syllabus पढ़ लो। तो मॉडल पेपर मिलने से पहले, और मॉडल पेपर के साथ मैं free free mega test, free mega test भी आपको देने का प्लान कर रहा हूं। लेकिन ये चीजें मैं आपको तभी दूंगा बेटा जब आप अच्छी मेहनत करोगे, जब आप सिस्टमेटिक पढ़ोगे। विजय सर आपके लिए तभी काम कर सकते हैं जब बेटा आप खुद के लिए काम करो। मैं ये नहीं कहता हूं कि आप Vijay Education का बेच लो, नहीं कहता मैं। मैं ये कहता हूं कि आप पढ़ो मेरे बहनों, मेरे भाइयों, अच्छी तरह से पढ़ो। मध्य प्रदेश में बेटा 2 से 3 साल बाद में जाके अब सही ढंग से एग्जाम होने जा रहा है। इतना अच्छा मौका मिला है, इतना शानदार अवसर मिला है, आप किस तरह से इस बार मेहनत करते हो वो बच्चों एग्जाम में पता चलेगा। तो इसलिए शानदार मेहनत की जरूरत है। इस बार आप सबका लेवल एक जैसा है बेटा, सभी ने तैयारी अभी शुरू की है 2 महीने पहले, कोई पहले लंबे समय से नहीं पढ़ रहा था, बहुत कम बच्चे थे जो बहुत पहले से पढ़ रहे थे, ज्यादातर बच्चों ने प्रिपरेशन अब स्टार्ट की है। तो इसलिए अपने आप को लगा दीजिए, झोंक दीजिए, ठीक है ना। अरे थोड़ा कम सोएंगे तो चलेगा बेटा, ज्यादा से ज्यादा एक जगह बैठ के स्टडी करो, अपनी सीट को मत छोड़ो, पॉजिटिविटी रखो, ये सोचो कि मेरा तो सिलेक्शन होगा ही, मेरा क्यों नहीं होगा, मेरी तैयारी अच्छी है। अरे बेटा केवल ट्वेल्थ की फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, इंग्लिश और जीके, इंग्लिश में तो बहुत बेसिक चीजें आती है बेटा, ठीक है ना। और जीके में भी बहुत बेसिक जीके आएगा, एच पूनिया सर आपको पढ़ा रहे हैं ना, उससे बाहर कुछ आने वाला नहीं है, है ना। फिर भी जीके की अभी बहुत सारी ऐप में पीडीएफ में डलती रहेगी, क्वेश्चन डलते रहेंगे। ऑलरेडी अभी 20 अगस्त से एच पूनिया सर लगातार बेटा बड़ी बड़ी एमसीक्यू क्लासें लेंगे, ऑब्जेक्टिव टाइप के चैप्टर वाइज क्वेश्चन कराएंगे, ठीक है ना। वैसे एच पूनिया सर को मैंने बोला है कि थ्योरी के बजाय आप क्वेश्चन करवाते हुए थ्योरी करवाओ, जिससे ज्यादा बच्चों की प्रैक्टिस भी हो जाएगी, थ्योरी भी कवर हो जाएगी, ठीक है ना। तो मेरे प्यारे बच्चों, और इंग्लिश के अंदर भी सर आप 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 देखिए, देखें सर पूरा चैप्टर एग्जाम्पल के माध्यम से पूरा प्रैक्टिस करा रहे हैं दिनेश सर, और ऑलरेडी पहले ओपी डारा सर की क्लास डली हुई है, है ना। इसी तरह से ऐप के अंदर बेटा जीतू सर की क्लास डली हुई है, एम आर सर के पी वाई क्यूज डले हुए हैं, है ना। इसी तरह से घनश्याम सर की फिजिक्स की क्लास डली हुई है, ठीक है ना। मैं कहना ये चाहता हूँ बेटा, अवसर है, है ना, ये मौका है, ठीक है ना। और मैं हमेशा कहता हूँ यही समय है, सही समय है, ठीक है ना। इसलिए मेरे दोस्तों मेहनत करिए, ठीक है ना। अपना फिक्स टाइम पढ़ने का बनाइएगा, सुबह छः बजे जल्दी उठिएगा और बेटा रात बारह बजे तक अपना स्टडी प्लान होना चाहिए। सुबह छः बजे से लेकर के रात बारह बजे तक का आपका स्टडी प्लान होना चाहिए। भले ही दिन में दो घंटे रेस्ट कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना, लेकिन कम से कम बारह से लेकर चौदह घंटे आपको स्टडी करनी है। अगर इतनी स्टडी आप ईमानदारी से करते हो, दुनिया की कोई ताकत आपको रोक नहीं पाएगी, सिलेक्शन आपका हो जाएगा बेटा। मैं तो यही कहना चाहता हूँ, अपने मन का वहम, अपने मन का डर बाहर निकालिए और बढ़िया तरह से मेहनत करिए, अच्छी तरह से पढ़िए। खुद से पढ़ सकते हो तो सेल्फ स्टडी कर लो, ऑनलाइन बेच लिया हुआ है तो सिस्टमेटिक ढंग से ऑनलाइन क्लास देख लो, ठीक है ना। अगर फ्री एकदम पढ़ना है तो यूट्यूब के ऊपर 21 जुलाई से 10 अगस्त तक की विजय पथ और विजय रथ की क्लासें देख लो, उससे आपकी फिजिक्स केमिस्ट्री बायो बढ़िया तैयार हो जाएगी, ठीक है ना। Vijay Education app में फ्री मॉडल पेपर भी मिल जाएंगे, फ्री टेस्ट भी मिल जाएंगे, ठीक है ना। मैं हर एक चीज़ आपके लिए प्रोवाइड करवाने वाला हूं बेटा, लेकिन मैं फिर कहना चाहता हूं, एक बार आप अपना स्टडी प्लान बनाओ, एक बार अपनी रफ्तार को बढ़ाओ, एक बार जीत का संकल्प लो कि अब चाहे कुछ भी हो जाए मुझे पढ़ना है। पहले जो चैप्टर पढ़ चुके हो बेटा, पहले जो चैप्टर आपने पढ़ लिए हैं इन दस दिनों में, पंद्रह दिनों में, आप एक काम करो, उन चैप्टर का पीछे जो पढ़े हुए ना उनका भी रिवीजन का शेड्यूल बना लो। एक मान लो पीछे आपने जितने भी चैप्टर पढ़े हैं, एक पेज के ऊपर ऐसे एक टाइम टेबल बना लो कि मैं बायो का जो पहला चैप्टर है, है ना, इसका इसका मैं एमसीक्यू प्रैक्टिस करूंगा, ठीक है। ऐसे डेट फिक्स कर दो अट्ठारह की, फिर उन्नीस को मैं बायो के सेकंड चैप्टर के एमसीक्यू प्रैक्टिस करूंगा। अगर आप इनकी थ्योरी पहले ऑलरेडी पढ़ चुके हो बेटा, तो इनके एक एक बार क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लो, या एक एक बार इसकी थ्योरी फिर से रीड कर लो। भाई अगर ये पहले पढ़ चुके हो ना, तो भले ही तीस तीस मिनट या एक एक घंटे इनका डेली आप रिवीजन करो बेक। भाई अगर आज आप मान लो बायो में कोई बायोटेक्नोलॉजी वाला चैप्टर पढ़ रहे हो, है ना, ये फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हो मान लो आप चैप्टर, है ना, तो ये चैप्टर पढ़ा आपने, तीन घंटे लगे आपको इसकी थ्योरी पढ़ने में, है ना, मान लो एक घंटे लगे इसके क्वेश्चन प्रैक्टिस करने में, है ना, तो कम से कम आधा घंटा जो है ये first chapter, second chapter, third chapter जो आपने पंद्रह दिन पहले पढ़े थे उनका रिवीजन करने में लगा दो, है कि नहीं। तो कुल मिला के बच्चों थोड़ा फिजिक्स को ज़्यादा टाइम दो, है ना, केमिस्ट्री को ज़्यादा टाइम दो, बायो को थोड़ा कम दोगे तो चलेगा, ठीक है ना। और विश्वास रखो, सबसे बड़ी बात होती है बिलीव, भरोसा, डरो नहीं, ठीक है ना। बिल्कुल बेटा, MP PNST के अंदर मुझे याद है, ठीक है ना, बहुत सारी ऐसी बेटियां थी जिन्होंने 2022 वाला जो एग्ज़ाम दिया था, मुझे पता है कि हम एक एक दो दो बजे तक रात को हमारी क्लासें चलती थी, हमारी बारह बारह घंटे की मैराथन चलती थी बेटा। सुबह मैं 8 बजे शुरू करता था, रात 8 बजे तक क्लास लेता था और हमारी बेटियां वो क्लास देखती थी बेटा। 12 घंटे की कंटिन्यू क्लास, 10-10 घंटे की और 8-8 घंटे की, तो हमने कई मैराथन ली और हमारी बहनों ने, हमारी बेटियों ने देखी है उन क्लासों को। मैं सैल्यूट करता हूँ और आपको भी बेटा कि आपका एग्ज़ाम इतना करीब है फिर भी आप डट के मेहनत कर रहे हो, लगातार मेहनत कर रहे हो, ठीक है ना। मैं ये चाहता हूँ मेरे जितने भी एमपी के बच्चे हैं, देखो बेटा मैंने आप लोगों के लिए 21 जुलाई से लेकर के 10 अगस्त तक स्पेशल क्लास चलाई थी, क्योंकि राजस्थान के अंदर और एमपी के अंदर सेम syllabus है फिजिक्स केमिस्ट्री बायो का, ठीक है ना। तो मैंने तब भी बोला था कि विजय रथ और विजय पथ सीरीज जो है वो राजस्थान के बच्चे और एमपी के बच्चे दोनों के काम आने वाली है। मैं फिर कहना चाहता हूँ, अगर यूट्यूब की मैराथन देखना चाहते हो एक बार, जिन्होंने नहीं देखी है, तो Vijay Education के यूट्यूब चैनल पे जाओ, लाइव क्लास वाले सेक्शन में जाओ, वहाँ पर बच्चों 21 जुलाई से लेकर के और 10 अगस्त तक की क्लास को एक बार देख लो, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो आपकी इस तरह से तैयार हो जाएगी, ठीक है बेटा। बिल्कुल, थैंक यू सो मच। खूब पढ़िए, खूब मेहनत करिए, आगे बढ़िए, पॉजिटिविटी रखिए, ठीक है ना। मैं यही कहना चाहता हूँ आप तमाम बच्चों को, ठीक है। और बाकी सबसे बड़ी बात है, खुश रहिए, चेहरे पर स्माइल रखिएगा, डेली का टारगेट फिक्स करिएगा, डेली फिजिक्स का एक चैप्टर, केमिस्ट्री का एक, बायो का एक, इंग्लिश का एक और जीके का एक, है ना। 5 चैप्टर डेली फिनिश करने हैं और पीछे पड़े हुए जो चैप्टर हैं उनका शॉर्ट में रिवीजन करना है, शॉर्ट नोट से रिकेप रिवीजन करना है, थ्योरी के साथ क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं, ठीक है। बिल्कुल, थैंक यू सो मच। जय हिंद, वंदे मातरम। थैंक यू बेटा। और मैं एक बात बता दूं और हाँ, जाते जाते मैं एमपी के लिए स्पेशल मैराथन क्लासें भी शुरू करने वाला हूं। मैं अभी इसलिए नहीं शुरू कर रहा क्योंकि अभी बहुत जल्दबाजी है बेटा, अभी बहुत सारे बच्चों ने अपना syllabus पूरा पढ़ा नहीं है, ठीक है ना। तो इसलिए आपके लिए स्पेशल मैराथन भी लाएंगे। ऑलरेडी हम पहले विजय पथ और विजय रथ ला चुके हैं, ऑलरेडी एमपी के लिए भी कुछ और अलग से सेशन का कुछ नाम रख देंगे, लेकिन उस मैराथन से पहले पहले एक बार आप खुद से syllabus कवर कर लो, खुद से एक बार syllabus पूरा कर लो, तो मैराथन काम आएगी बेटा, समझ रहे हो? बिल्कुल, थैंक यू सो मच। जय हिंद।